Sambit Patra, आप दिल्ली के अंदर विपक्ष के अंदर है और केंद्र में सरकार के अंदर है। Jamia Millia gate, please donate blanket छियालीस दिन, shaheen Bagh चवालीस दिन, पैंतालीसवां दिन, खुरेजी खास पंद्रह दिन। आगे बढ़ता हूं, जाफराबाद, तुर्कमान गेट, किस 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 का नाम लूं, निजामुद्दीन, अफगानी चौक, शाही ईदगाह, आजाद मार्केट, नूरे इलाही, और किस किस का नाम लूं। दिल्ली के अंदर पंद्रह ऐसी सड़कें हैं जिसमें हुक्का पानी बंद कर रखा है लोगों का। और यहां पर कहा जा रहा है कि अभी पूरे देश में शाहीन बाग खुलेंगे और आपके, आपके सांसद प्रवेश वर्मा कहते हैं कि अभी तो सड़क जाम करी है, कल को घर में घुस जाएंगे। क्यों? आप भी इसका फायदा उठा रहे हैं।
अमीश भाई, आप मुझे एक मिनट का समय दीजिए, एक मिनट का समय दीजिएगा। अमीश भाई, पहली बात तो है, अनुराग ठाकुर जी ने कहा देश के गद्दारों को। उसके बाद मैंने अभी सुना, कल सुन रहा था मैं, आज सुबह भी सुन रहा था कि असदुद्दीन ओवैसी सामने आके कहते हैं मैं कौन से चौक पे आऊं, कहां मुझे गोली मारोगे। ये गद्दार कहते ही असदुद्दीन ओवैसी क्यों रिंग में कूद पड़े हैं? गद्दार कहा था, असदुद्दीन ओवैसी का तो नाम नहीं कहा था अनुराग ठाकुर ने। उन्होंने कहा देश के गद्दारों को, जनता ने कुछ कहा उसके बाद। तो असदुद्दीन ओवैसी को क्यों लग रहा है कि वही गद्दार है देश में और वहीं आएंगे तो उनको गोली मारी जाएगी? क्यों? ये कांग्रेस, आम आदमी पार्टी, ओवैसी गद्दार शब्द को सुनते ही ये फड़कने धड़कने क्यों लगते हैं? क्यों इनको लगता है कि गद्दार यही है? क्योंकि कहीं ना कहीं चोर की दाढ़ी में तिनका है ना।
देश के नागरिक जो देश से मोहब्बत करते हैं, संविधान से
नंबर एक। नंबर दो, देखिए,
वारिस, वारिस आपकी बारी नहीं बोले संबित,
मोहब्बत करते हैं, जो प्रोटेस्ट कर रहे हैं उनके
देखिए अमीश भाई, मैं बिल्कुल
आप भी चुप रहिए।
बारे में कहा।
बिल्कुल चिल्ला नहीं रहा था, शांति से सुन रहा था। मुझे लगता है ये पत्थर फेंकने वाली राजनीति बंद करनी चाहिए। अमीश भाई, मैं एक वार्निंग के साथ, जैसे हिंदी पिक्चरों में वार्निंग आती है ना, ये फिक्शस होता है, मैं एक वार्निंग के साथ शुरू कर रहा हूं। मैं पॉलिटिकली करेक्ट नहीं रहूंगा, मुझे माफ कर दीजिएगा, मगर मैं चाहता हूं कि जनता जो खुसुर फुसुर करके बात कर रही है वो मैं बात आज टेलीविजन चैनल में रखूं। देखिए, ये सब जो शाहीन बाग हो रहा है, आज शाहीन बाग कोई ज्योग्राफिकल लोकेशन नहीं है, एक सोच बन गई है। पूरे देश में बहुत सारे मुसलमान बाहुल्य क्षेत्र में इस प्रकार से शाहीन बाग बनाने की कोशिश हो रही है। आप पता है आज लोग चुपचाप क्या बात कर रहे हैं, और मैं बहुत दुख के साथ कह रहा हूं, इस पूरे पैनल में केवल सुबुही खान एक ऐसी महिला है जो मुस्लिम होते हुए भी एक ऐसी चेहरा है जो मुसलमानों की पक्ष की बात करती है। बाकी जो चेहरे हैं वो कहीं ना कहीं मुसलमानों को डैमेज कर रहे हैं। आज लोग चुपके चुपके ये बात करते हैं, गलियों में ये बात करते हैं, ये टीवी पे नहीं आ रहा है। लोग कहते हैं कि अगर ऐसे ही चलता रहा, मात्र 16% में इस प्रकार की बात हो रही है, अगर ये 50% हो जाएंगे तो हमको तो मार डालेंगे, क्या होगा हमारा? ये हकीकत नहीं है, ये इस्लाम इससे बदनाम होता है। आप लोग अगर इसी प्रकार के नारे लगाएंगे, आप इंडिया की आर्मी को पाकिस्तान की आर्मी कहेंगे।
ए अमीश भाई, अभी मेरे को बोलने दो, ये अच्छी बात नहीं है अमीश भाई। आप Amish Devgan अपनी आदत को बदलो।
आ, आ, नहीं सुन लीजिए, सुन लीजिए, मैं
मैं जब बोल रहा था आप पचास बार बीच में पटर पटर करे, आप खामोशी के साथ हम सुनेंगे क्या?
नहीं नहीं सुनिए, मैं पूरा कर लूं भाई, मैं भाई मैं पूरा कर लूं भाई, मैं नहीं सुन, मैं सुन लीजिए, सुन लीजिए, मैं पूरा कर लूं फिर आप बोल लीजिएगा, सुन लीजिए, सुन लीजिए, मैं मैं रुकिए, मैं पूरा बोल लूं उसके बाद आप बोलिएगा ना, मैं बोल रहा हूं ना, मैं सुन लीजिए ना, सुन लीजिए अमीश भाई, मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, मैं कम से कम 20 सेकंड बोल तो लूं।
नहीं नहीं नहीं, नहीं। पहले समी नहीं, नहीं, अब मैं अमीश भाई को खामोश करूंगा। Sambit Patra आप दो मिनट खामोश रहिए, पहले मैं बोलूंगा। नहीं नहीं, ऐसा सुनने के लिए नहीं बैठे, सुनने के लिए टीवी पे नहीं बैठे, बोलने के लिए बैठे। नहीं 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 नहीं, हाँ ठीक है, आप बोलिए, फिर बोलो। मैं Amish Devgan को बोल रहा हूं कि वो खामोश रखे अपनी जुबान को, बस।
अमीश भाई, अमीश भाई ऐसा नहीं ठीक है, अमीश भाई मैं पूरा अपना 20 सेकंड बोल लूं फिर ये बोलेंगे ना।
ठीक है, आप बीस सेकंड बोलिए, फिर, फिर चालीस सेकंड में वारिस पठान को दूंगा, वो जवाब देना चाहते हैं, शोएब जमई भी जवाब देना चाह रहे हैं यहां से।
अमीश भाई मैंने क्या कहा, ये इस्लाम, हाँ
जी
ठीक ठीक है।
ठीक, देखिए अमीश भाई, मैं कह रहा हूं ये इस्लाम को, इस्लाम इससे बदनाम हो रहा है। बिल्कुल इस्लाम को बदनाम नहीं होने देना चाहिए। लोग ये जो खुसुर फुसुर करके कह रहे हैं क्या हो जाएगा अगर पॉपुलेशन बढ़ जाएगी, मैं आश्वस्त करना चाहता हूं ऐसा कुछ नहीं होने देंगे, ऐसा होगा भी नहीं। मगर लोगों के मन में ये संशय तो आ रहा है ना। अगर आप बैठ के शाहीन बाग़ में कहोगे कि इंडिया की आर्मी पाकिस्तान की आर्मी की तरह है, कश्मीर को फ्री कर दो, तेरा मेरा रिश्ता क्या, ला इल्ला इल्लल्लाह, नरेंद्र मोदी और अमित शाह को गोली मारेंगे, वहां कोई पत्रकार जाता है तो आप इसकी पिटाई कर देते हो, आप वहां उसे घुसने नहीं देते हो, जैसे कि वहां कोई 370 लगा हुआ है। आप वहां पर कहते हो, नारे लगाकर कहते हो कि देश का कातिल कौन है, आप वहां पर नारे लगाकर कहते हो कि
ठीक है, 20 सेकंड हो गए।